Hello friends, networking की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम सीखेंगे पढ़ना MAC address क्या होता है। तो मैक जिसकी फुल फॉर्म होती है media access control, MAC address आपके डिवाइस के network इंटरफेस कार्ड का एड्रेस होता है। अभी network इंटरफेस कार्ड होता क्या है? network इंटरफेस कार्ड वो होता है जिस कार्ड के जरिए किस, जिस कार्ड के थ्रू आप अपने डिवाइस को किसी भी network से कनेक्ट कर सकते हो, जैसे कि LAN कार्ड के थ्रू वाया वायर, वाईफाई के through via wireless and same as Bluetooth के थ्रू वाया वायरलेस कनेक्शन आप अपने डिवाइस को किसी भी network या networking डिवाइस से कनेक्शन बना सकते हो एंड कम्युनिकेशन कर सकते हो। तो ये फिजिकल कंपोनेंट, ये हार्डवेयर कंपोनेंट का एड्रेस होता है आपका MAC address. तो इसी वजह से इसी को कहते हैं फिजिकल एड्रेस एंड इसी वजह से इसको कहते हैं परमानेंट एड्रेस, क्योंकि ये चेंज नहीं हो सकता जब तक आपका वो हार्डवेयर चिपसेट जो मदरबोर्ड में सेट है वो चेंज ना हो जाए। And that's why physical address and permanent address and hardware address भी कहलाता है। तो MAC address जो बना हुआ होता है वो होता है आपका ऑक्टेट से। ऑक्टेट मतलब जिसमें 8 बिट की वैल्यू स्टोर होती है। कोई भी कंप्यूटर टर्म में 8 बिट की वैल्यू स्टोर करता है तो उसे ऑक्टेट बोलते हैं, जो कि MAC address फॉलो कर रहा है हमारे 6 ऑक्टेट। 6 ऑक्टेट का मतलब क्या है? Eight into six total forty eight bit का एड्रेस हमारा बन जाता है, जिसमें हम वैल्यू इंसर्ट करेंगे zero to nine and A to F. अभी ए टू एफ जो है वो हमारी हेक्साडेसिमल वैल्यू है। इसका मतलब क्या है? 0 टू 9 वैल्यू जो हमारी है वो सिंगल डिजिट वैल्यू है हमारी, ठीक है। बट आफ्टर 9 जैसे कि 10, 11, 12, 13, 14, 15, ये सारी हमारी डबल डिजिट वैल्यू है। तो इन डबल डिजिट वैल्यू को मेंशन करने के लिए एज अ सिंगल डिजिट हम यूज़ करते हैं ए टू एफ वैल्यू, जो कि हमारी A B C D E and F. So ten to fifteen value A to F हमारी यूज़ की जाती है MAC address में मेंशन करने के लिए, जो कि फर्स्ट के तीन ऑक्टेट जो है आपके फर्स्ट थ्री ऑक्टेट जो है आपके वो कंटेन करते हैं आपकी वेंडर आईडी। अभी वेंडर आईडी होती क्या है? वेंडर जैसे कि आपको पता लगा है नाम से, मैन्युफैक्चरर जो होता है इस एनआईसी का। अब इस एनआईसी को मैन्युफैक्चर करता कौन है? आपके पूरे वर्ल्ड में मोस्ट ऑफ द केसेस में जो बड़ी बड़ी कंपनीज है उनमें नाम आता है आपका IBM, international international business machine and Lenovo. तो ये दोनों मिलके ही बनाते हैं आपका Bluetooth adapter, WiFi adapter, LAN adapter किसी भी सिस्टम के लिए, किसी भी कंपनी के लिए। आफ्टर दैट जिस कंपनी में वो सेल हुआ, LAN कार्ड, वाईफाई कार्ड या ब्लूटूथ कार्ड, मतलब कोई भी एनआईसी आपका किसी भी कंपनी में सेल हुआ, उस कंपनी के किसी प्रोडक्ट में यूज़ हुआ, उस प्रोडक्ट का यूनिक आइडेंटिफिकेशन, वो सारी चीज़ें किसमें होती है आपके स्टोर, वो होती है आपके लास्ट के थ्री ऑक्टेट, लास्ट के तीन ऑक्टेट में, जो कि होता है आपके प्रोडक्ट आईडी। तो फर्स्ट के थ्री ऑक्टेट आपके कंटेन करते हैं वेंडर आईडी, मतलब जिसने मैन्युफैक्चर किया ये, एंड लास्ट के थ्री ऑक्टेट करते हैं इसे कंटेन प्रोडक्ट आईडी को, ताकि आपका डिवाइस यूनिकली आइडेंटिफाई हो सके इन दी ग्लोबल, क्योंकि ये यूनिकली आइडेंटिफिकेशन एड्रेस है इन दी ग्लोब। पूरे वर्ल्ड में ये यूनिक एड्रेस होता है आपका Mac address, बट इसके बिहाफ पे आपका कम्युनिकेशन नहीं कराया जा सकता, क्योंकि Mac address के अंदर कोई भी ऐसी वैल्यू या फिर कोई भी ऐसी आइडेंटिफिकेशन कंटेन नहीं करती जो कि बताती है आपके network की आइडेंटिफिकेशन एंड network के अंदर आपके होस्ट मतलब आपकी पह, आपकी पहचान, जो कि ये दोनों चीज़ें कंटेन कौन करते हैं आपके आईपी एड्रेस। तो नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे आईपी एड्रेस को, आईपी एड्रेस होता क्या है। अगर आपको अपने डिवाइस का Mac address चेक करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हैं, तो मैं दोनों मेथड बता रहा हूँ आपको, वाया कमांड भी एंड वाया ग्राफिकल मेथड भी। तो सबसे पहले आपको विंडोज़ की प्लस आर बटन प्रेस करना अपने कीबोर्ड में, देन वहाँ पे आपको कमांड टाइप करना है C M D. C M D means command prompt. आप अपने टास्क मैनेजर में जाके सर्च बार में भी टाइप कर सकते हैं सी एम डी, देन यहाँ से भी आपका एक्सेस हो जाएगा। अब सी एम डी में जो आपकी कमांड है Mac address चेक करने वाली, वो है आपकी G E T M A C. Get MAC command आप चला के अपना Mac address पता लगा सकते हो कि आप क्या यूज़ कर रहे हो। एंटर प्रेस करूँगा मैं तो यहाँ पे मेरे सामने मल्टीपल Mac address आ गए, जिसमें से मेरे वाईफाई का भी होगा, LAN कार्ड का भी होगा। तो जो भी network इंटरफेस कार्ड आपका network से कनेक्टेड है तो उसके आगे लिखा होगा device slash T C P I P. And जो network इंटरफेस कार्ड network से कनेक्टेड नहीं है, अभी मेरा LAN कार्ड कनेक्टेड नहीं है एंड ब्लूटूथ अडाप्टर भी कनेक्टेड नहीं है, सो उनके आगे लिखा है मीडिया डिस्कनेक्टेड। समझ में आ गया। अब ये तो था हमारा command line method. Graphical method जानने के लिए आपको प्रेस करना है window plus R, then command type करना है N C P A dot C P L, ये network network अडाप्टर की सेटिंग है आपकी। टाइप करने के बाद आपको अपने network अडाप्टर पे राइट क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल मेरा वाईफाई अडाप्टर पे मैंने राइट क्लिक किया, यहाँ पे मैं जाऊँगा स्टेटस पे। स्टेटस पे जाने के बाद मुझे क्लिक करना है डिटेल्स पे, देन यहाँ पे मेरा Mac address सामने आ जाएगा जो कि है मेरा फिजिकल एड्रेस के नाम से। सो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी और educational and tips and tricks related video देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे channel techack, bell icon जरूर दबाएं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनकी भी नॉलेज गेन हो अच्छी खासी। इनके साथ अगर आपको कोई डाउट है तो आप Comment सेक्शन जरूर कर सकते हैं ताकि हम आपके डाउट से रिलेटेड वीडियो आगे फर्दर बना सके एंड आपके डाउट्स का रिप्लाई दे सके। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.